नवस्कार किसान भाइयो यह देखिए यह हमारा गन्ने का खेता जिकी बात दोगों ने इसी के मिट्टी में मिला दिया हमारा और आपका एक और कदम और गैनिक के तरफ क्योंकि अक्सर हमारी सोच क्या होती है जो हमारे पास होता है उसकी हमें कदर कम होती है हम उसकी value नहीं समझते है इसी में अगर हम आग लगा देते तो दिखने में तो खेत साफ सुतरा हो जाता बाई भी अच्छी होती अब इसमें गेंव लगाएंगे बाई भी हम मसीन से कर सकते थे उसके बाद लेकिन जो नहीं दिखने वाली चीजें थी वो सुक समझी वो अपनी मिट्टी की सेहत वो तो बिल्कुल खराब हो जाती न लेकिन हम हर बार यहीं करते हैं इसी तरीके से जो पेड़ी करना होता है उसको अपने सुगर मील में डाल के उसके बाद जब हम नॉंबर और दिसंबर तक क्योंकि लेट पच्छेती बुआई भी चलती है ग्याओं की जब भी खेत खाली होता है तो हम पच्छेता जो गेहूं लगाते हैं वो इसी तरीके से गन्ने की पात्ती को इसके अंदर मिट्टी में मिला के उसके बाद हम गेहूं की फसल बहुते हैं इसमें और उसमें उत्वादन भी अच्छा ही होता है पिछली बार हमारा इसी में 20-20 कोंटल गेहूं निकला था इसी तरीके की विधी से तो ये बहुत ही बैतरीन है इसके रिजल्ट बहुत दूरगामी है मिट्टी की सेथ सुधरती है जो सुक्सम जीव है मिट्टी में उनकी संख्या बढ़ती है आग लगाने से तो सब कुछ ही खतम हो जाएगा आग लगाना तो कभी व्योप्षन होना ही नहीं चाहिए हमारे वातावन पर उसका बुरा प्रभाव पड़ता है साथ हमारे मिट्टी भी खराब होती है हम पहले आग लगाते हैं फिर भार से रसायनिक खाट डाल के अपने खेत को सुधारने की कोशिस करते हैं वो सुधार नहीं है आग लगा कि आपने खराब किया रसायनिक खादों के साथ फिर आप उसे खराब ही कर रहे हो मिट्टी की सेहत को बिल्कुल बरबाद कर रहे हो इस तरीके से लेकिन अगर आप ये विधी अपनाते हो तो आपकी मिट्टी की सहत तो अच्छी रहेगी आपको उत्पादन भी अच्छा होगा और आप साल दर साल अच्छी खेती कर सकते हो क्योंकि मिट्टी को खाने के लिए कुछ न कुछ तो चाहिए या तो आप गोबर की खाद दीजी उसे गोबर की खाद नहीं दे सकते तो इस तरीके से इसको भी हम डीकम्पोज मिट्टी के अंदर ही कर सकते हैं अब गेहों की फसल में एदिरे धीरे डीकम्पोज होती रहेगी जिसमें हम वेश डीकंपोजर भी जलाएंगे सिचाई के साथ और ये जैसे जैसे डीकंपोज होगी वैसे वैसे ये पोध्य को भी खुराग देती रहेगी तो इसमें हमें बाहर से यूरिया या फिर और केमिकल फर्टिलाइजर हैं जुरुत भूती कम पड़ेगी और यानिक कारवन की पर्चंटेज भढ़ेगी बहुत ही बेनिफिट हैं बहुत सारे बेनिफिट हैं तो इस तरीके को पनानी की कोशिश करिए मैं तो यह ही सुजावा आप लोगों को दे सकता हूं यह गन्य का खेत था हमारा खाली हो गया अब गहों की बुआई करने वाले हैं इसमें तो अभी एक दो दिन यह थोड़ा सा गीला खेत है तो अभी एक दो दिन दूप लगने के बाद फिर इसमें गहों की बुआई होगी तो ये मेरे कुछ परियास है जो हम लगाता रहा है अपने खेत में कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं नमस्कार जैंद